आज यहां पर आरक्षन बचाओ रेली उत्तरपदेश के पूर्व कैबिनेट मंत्री आरके चोधरी साहब जो की बीयस फोर के राश्टी अध्यक्स हैं उनके आवाहन पर आज सम्विधान बचाओ रेली यहां से लोग निकलेंगे तिरंगा जंडा जिस तरह से मैसेज मिला था कि तिरंगा यात्रा निकलेगी और बाबा साहब डाक्रों मेडकर की प्रतिमापे जाएगी वहाँ पर इस यात्रा अगए भी सर्जन किया जाएगा यहां पर आरके चोधरी साहब के बियस फोर के तमाम कारिकरता मौझूद है और पुलिस प्रसासन के लोग भी पुलिस प्रसासन के भी लोग यहां पर मौझूद है और यहां कमिशनर पंकत स्रिवास्तो जी आए हुए हैं इनका कहना है कि हम आपको यहां से निकलने नहीं आगे रोंकेंगे कार अगयorkरताओं का कहना है कि जहां तक हम चाहसे कहेंगे वहां तक जाएंगे लाठी खाएंगे गोली खाएंगे गिर्फकारी होगी गिर्फकारी भी देंगे ले medida कि अपने मकस्द मेक्सका को पूरा करें कि जिस तरह से आरच्छन पर बितरगात हो रहा है गहरी चोट दी जा रही है इस देश का सिगूर कास्ट बैकवर्ड बहुती आहत हैं हम मानी सुप्रीम कोड के आदेश का उलंगा नहीं कर सकते लेकिन हम अपनी आवाज तो बुलंद करी सकते सरकारों के सामने क्योंकि जिस तरह से हमारा अरच्छन खत्म किया जा रहा है चाहे सरकारों के माध्यम से चाहे मानी नयाले के माध्यम से यह हम लोगों के उपर एक बड़ा जटका है जिस तरह से परमोशन में आरच्छन पर रोप लगाई गई और कह दिया गया कि कोई आपका मौली का अधिकार नहीं है इसी तरह बैकोट के लोगों का तमिल नाटमेंग मेडिकल इन्वर्श्टी में एडविशन के लिए उन्होंने अपने बैकोट के कोटा का रिज़विशन मांगा और उस पर भी सुप्रिम कोट का मानी सुप्रिम कोट का आदेश आया कि आपका कोई मौली का अधिकार नहीं है पूरे देश के सरकारी भाग अपनी जी करन में तब्दील हो रहे हैं चाहे रेलोई भाग हो बिजली भाग हो और यहां तक की एरपोर्ट पूरी तरह से ये बीजेपी सरकार अपने जो पूजी पती लोग हैं उनको 50-50 साल के लिए एगरिमंट कर दिया है एक तरह से उन आपको तो मारना है कि संविधान जो है आपको जो आरक्षन है वो संवैधानी कधिकार है और संवैधानी कधिकार होने के नाते जो संस्थाएं संविधान पे कुठारा घात कर रही हैं आप संविधान बचाने के लिए निकले हैं आप संविधान बचाने के लिए निकले है आप चाहते हैं कि भारत का संविधान लागू रहे बचा रहे सुरक्षित रहे सरकारें उसी के अनुरूप कारिकर है सतेम्दर जी आज आपका लक्षित नहीं है आप लोग रहेली निकालके कोई ग्यापन अगरा देंगे जो कारिकरम हो रहा है एक संगठन यहीं है भारती सं संविधान संविधान संग than sanghar Samiti को नारा ही है का ही पूरा नाम है यह हम लोग को पुछाने का पूरा प्रयास करेंगे इसकेशिए हम को लाठी ञड़े चाहे गोली खाना पड़ेगे यह लड़ाई हमारी नहीं है यह हमारे भवीष की लड़ाई है हमारे समाज की लड़ाई है अगर आज हम लोग नहीं लड़ेंगे तो हमारा भवीष, हमारा समाज हमें किसी से लड़ाई नहीं है पिजाओ अरचन को बीग नहीं जो जमीदान को मानने वाले लोग हैं जो डेमकरिसी में विश्वास करते हैं वो लोग समीदान बचाने के लिए निकले हैं बहुत बहुत धन्यवाद समीदान बचेगा हम बचेगे आप बचेगे देश के समस्तनागरिक बचेगे